NCERT coaching में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय जानेंगे और देखेंगे उनकी रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान। तो रचनाएं देखते हैं। रचनाएं हैं कामायनी, लहर, झरना, आंसू। पहला है आपका रचनाएं में प्रमुख कामायनी, लहर, झरना, आंसू। अच्छे से नोट करिएगा। और भाव पक्ष, प्रसाद जी मूलतः प्रेम और सौंदर्य के कवि है। हम्म जो प्रसाद जी वो मूलतः क्या है, प्रेम और सौंदर्य के कवि है। इन्होंने अपने काव्य में प्रकृति को अनेक रूपों में चित्रित किया है। प्रसाद जी के काव्य में वीर रस, शांत रस और श्रृंगार रस आदि की अधिकता है। देखिए गौर से देखिए, बड़ा सिंपल है, ऐसा कुछ नहीं है इसमें। तुम देखिए जो प्रसाद जी है नहीं, उन्होंने प्रेम और सौंदर्य के कवि है ये तो मूलतः, तो इन्होंने अपने काव्य में क्या किया है, प्रकृति को अनेक रूपों में बताया है। और इनने कौन कौन से रस का उपयोग किया अधिकता इनके काव्य में, वीर रस, शांत रस और श्रृंगार रस आदि की अधिकता है। तीन तो वर्ड है इसे। एक तो मूलतः प्रेम, मूलतः क्या है, प्रेम और सौंदर्य के कवि है ये, और इन्होंने अपने काव्य में प्रकृति को अनेक रूपों में चित्रित किया है। तीसरा, इनके काव्य में शांत रस, श्रृंगार रस और वीर रस की अधिकता है। तो यही है, देखिए प्रसाद जी मूलतः प्रेम और सौंदर्य के कवि है। इन्होंने अपने काव्य में प्रकृति को अनेक रूपों में चित्रित किया है। और प्रसाद जी के काव्य में वीर रस, शांत रस और श्रृंगार रस आदि की अधिकता है। और कला पक्ष देखते हैं, इनकी भाषा व्याकरण सम्मत है और परिष्कृत एवं परिमार्जित खड़ी बोली है। फिर से सुनिए, इनकी जो भाषा है वह कैसी है, व्याकरण सम्मत, परिष्कृत एवं परिमार्जित खड़ी बोली है। इन्होंने अपने काव्य में अलंकार एवं छंदों का प्रयोग भी किया है। आगे समझ में भाव पक्ष, कला पक्ष, और इसके बाद में आते हैं हम साहित्य में स्थान। साहित्य में स्थान तो जयशंकर प्रसाद जी का साहित्य में अद्वितीय स्थान है। क्लियर है? जयशंकर प्रसाद जी का अद्वितीय साहित्य में कैसा है, अद्वितीय स्थान है। तो प्यारे बच्चों, इस प्रकार ये आपका जयशंकर प्रसाद जी का कवि परिचय समाप्त हो गया है। और यदि आप साहित्य में स्थान में आगे भी बढ़ाना चाहें तो इस प्रकार लिख सकते हैं कि देखिए ये तो हो गया आपका जयशंकर प्रसाद जी का साहित्य में अद्वितीय स्थान है। इन्होंने हिंदी साहित्य को एक नई दिशा प्रदान की है, इसके लिए इन्हें सदा ही स्मरणीय रहेंगे, ये सदा ही स्मरणीय रहेंगे या इन्हें सदा ही स्मरण किया जाएगा। क्या बोला मैंने कि जयशंकर प्रसाद जी ने हिंदी साहित्य को एक नई दिशा प्रदान की है, इसके लिए इन्हें सदा ही स्मरण किया जाएगा या ये सदा ही स्मरणीय रहेंगे। देखिए बच्चों, ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और मैंने कुछ बच्चों का कमेंट भी पढ़ा था तो उन्होंने बोला कि इसके पाँच नंबर पूरे मिल जाएंगे या कटेंगे, तो आप निश्चिंत रहिए, मैं आपके नंबर कटने नहीं दूंगा, है ना। मैं इस तरह से बना रहा हूँ कि आपके पूरे पाँच के पाँच अंक मिले। देखिए आपके जो एमपी बोर्ड में हिंदी का जो पेपर आता है क्लास ट्वेल्थ का, टेंथ का, तो पाँच नंबर का आता है। उसमें रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान ही पूछे जाते हैं। आपसे अंदर नहीं पूछा जाता कि इनका जन्म कब हुआ था, क्या क्या किया इन्होंने, कहाँ से पढ़ाई की, ये आपसे नहीं पूछा जाता। इसलिए मैं भी उन चीज़ों पर चर्चा नहीं करता हूँ। देखिए तो आप इसे अब नोट कर लीजिएगा। और ये आपका हो गया, सॉरी, ये भाव पक्ष की स्क्रीनशॉट ले ले दोनों का। और इसके बाद में आप अब इसका लेना कला पक्ष का और साहित्य में स्थान का। चलिए अच्छे से कंप्लीट करिएगा। अगला कवि परिचय मैं जल्दी ही अपलोड कर दूंगा, जब तक आप इसे अच्छे से कंप्लीट कीजिए।